तो दोस्तों बहुत लोग सलीम के वारे में पूच रहे थे कमेट्स वोक्स में कि आकरकार सलीम को लेकर सब्रम का बेटा क्या कहता है हाँ दोस्तों बहुत ही बड़ी जानकारी लेकर आया हूँ दोस्तों सब्रम के बेटे ने सलीम के नाम से क्या बोला ऐसा कि सभी लोग हैरा दोस्तो जब मेडिया के दौरा सबनम के बेटे से पूचा गया कि तुम्हारी मा यानि सबनम के साथ एक ब्यक्ति और भी है जो की सलीम है और उसे भी सेम टू सेम तुम्हारी मा की तरह वह सजा सुनाई गई है नियाले के दौरा तो दोस्तो इस बात पर ऐसा जबाब दिया सबनम के बेटे ने जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाओगे सच मैं मैं भी हैरान हूँ आप भी हैरान हो जाओगे क्योंकि सबनम के बेटे ने साब साब मना कर दिया कि मैं अपने मा के अलावा और किसी को नहीं जानता नहीं मैं किस सलीम नाम के ब्यक्ति को जानता हूं तो दोस्तों कहीं न कहीं ऐसा ही लगता है कि कहीं न कहीं सबनम के द्वारा अपने बेटे को ऐसा कुछ भी नहीं बताया गया क्योंकि सबनम ने हमेशा से यही चाहा कि वहा बेटा यानि सबनम का बेटा जो सबनम की और सलीम की जो पूरी कहानी है प्रेम कहानी है उसके बारे में वहा सबनम का बेटा ना जान पाई हमेशा से यही कोसिस की सबनम ने और दोस्तों कुछ ऐसा ही है लेकिन साइद अब सबनम का बेटा बड़ा हो गया तो साइद अब जानना शुरू कर दिया हो सबनम का बेटा एक एक बात को अच्छे तरीका से जानता हो क्योंकि आज का जमाना दोस्तों आप लोगों को पता है कि इंटरनेट का जमाना है हम आप लोग सभी लोग किसी व्यक्ति के बारे में जानना हो तो कोई भी इंटरनेट पर सर्च कर लेता है और उसके बारे में complete जानकारी निकला दिये तो दोस्तों ऐसा ह लड़का अपनी मां से मिलने के लिए आया था उसी बीच एक कुशन यह भी कर लिया था मीडिया वालों ने सबनम के बेटे से कि क्या तुम सबनम के अलावा एक व्यक्ति और भी है उस व्यक्ति को तुम जानते हो तो साफ साफ सबनम के बेटे ने मना कर दिया कि मैं सबनम या चोकाने वाली बात है कि सबनम के बेटे ने कुछ इस तरीक का जवाब दिया अब इस जवाब से आप लोगों को क्या लगता है आप जरूर हमें कमेट्स वक्स में बता सकते हैं बीडियो को जानता से जानता सेर कर सकते हैं तो सबनम के बेटे ने सापसा मना कर दिया कि मैं सलीम नाम के ब्यक्ति को नहीं जानता और नहीं पेंचानता हूँ मैं कभी मिला भी नहीं यह ऐसा जवाब दिया जिसे जानकर दोस्तो सभी लोगों को संतुष्टी हुई और आप इस वीडियो को सेर करेंगे तो दूसरे लोग हैं जो की जानना चाहते हैं कि सबनम के बेटे के मन में सलीम को लेकर क्या भावना हैं वह भी दूसरे लोगों को आप बता सकते हैं सेर करके वीडियो को चलता हूँ दोस्तो धन्यवाद